भिवाड़ी पुलिस व अलवर डीएसटी ने पकड़े चेन स्नेचिंग के दो आरोपी। हरियाणा के नूंह जिले के तावड़ू थाना क्षेत्र के रहने वाले हैं मुलजिम पंकज व इमलस। भिवाड़ी व धारूहेड़ा में कर चुके हैं कई वारदात। भिवाड़ी थाना पुलिस व अलवर डीएसटी ने संयुक्त रूप से कार्रवाई करते हुए चेन स्नेचिंग के दो आरोपियों को तावड़ू थाना क्षेत्र से गिरफ्तार किया है। पुलिस के हत्थे चढ़े आरोपियों से भिवाड़ी व धारूहेड़ा में आधा दर्जन चेन स्नेचिंग की वारदात का खुलासा हुआ है। भिवाड़ी पुलिस ने बताया कि गत 21 फरवरी को विनोद कुमार शुक्ला अपनी पत्नी सीता शुक्ला के साथ सेंट्रल मार्केट जा रहे थे। रास्ते में समतल चौक पर वाहनों का जाम होने से स्कूटी रुकी हुई थी, तभी बाइक सवार दो युवकों ने सीता शुक्ला के गले से पहनी सोने की चेन को झपट्टा मारकर तोड़ लिया था और फरार हो गए थे। इसके अलावा आरोपियों ने भिवाडी मोड़, जेनिसिस माॅल, भगत सिंह कालोनी व धारूहेड़ा इलाके में चेन स्नेचिंग की वारदातों को अंजाम दिया था। पुलिस मामला दर्ज कर आरोपियों की तलाश कर रही थी, लेकिन आरोपी पुलिस के गिरफ्त में नहीं आ रहे थे। इस बीच अलवर डीएसटी प्रभारी व अलवर अरावली विहार एसएचओ जहीर अब्बास को मुखबिर से सूचना मिली कि चेन स्नेचिंग के आरोपी तावड़ू थाना क्षेत्र के खोरी निवासी पंकज कुमार पुत्र महावीर पंचाल व सुनारी निवासी हिमलस पुत्र हजर मेव हैं। जहीर अब्बास ने मामले की जानकारी भिवाड़ी पुलिस से साझा किया। इसके बाद भिवाड़ी एसएचओ जितेंद्र सिंह ने मामले की जानकारी भिवाड़ी एसपी को दी और भिवाड़ी थाना पुलिस व अलवर डीएसटी ने संयुक्त रूप से दबिश देकर दोनों आरोपियों को उनके ठिकाने से गिरफ्तार कर लिया। पुलिस टीम में भिवाड़ी एसएचओ जितेंद्र सिंह सोलंकी, अलवर डीएसटी प्रभारी जहीर अब्बास, भिवाड़ी थाने के SI Naresh Kumar, head constable Vijaypal, Mohanlal व दयाराम एवं कांस्टेबल सुरेंद्र सिंह, मनोज कुमार शामिल थे। आरोपियों ने भिवाड़ी व धारूहेड़ा थाना क्षेत्र में चेन स्नेचिंग के आधा दर्जन वारदात को करना कबूल किया है। मुलजिम की गिरफ्तारी में डीएसटी प्रभारी अलवर जहीर अब्बास व समस्त टीम तथा पुलिस थाना भिवाड़ी की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। बहरहाल पुलिस आरोपियों से पूछताछ कर अन्य वारदात।